आपकी बहुत लाजवाब वीडियोस हम सब लोग देखते हैं, इतने सारे व्यूअर्स हैं आपके, लेकिन आपकी जो बैकग्राउंड है, कहाँ से आपने Journey स्टार्ट की, कहाँ से ये सफ़र शुरू किया, तो वो बहुत उत्सुकता है हमारे व्यूअर्स की जानने की, तो प्लीज़ उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
सर मैं एक नोशन को प्रमोट करता हूँ, the notion is known as go self made.
अच्छा।
So go self made से मेरा मतलब है कि if you talk about India, यहाँ पे हमारे पास 130 करोड़ लोग हैं, बट इन 130 करोड़ लोगों के अंदर एक चीज़ कॉमन है कि सबके अंदर एक आगे बढ़ने की एक चाहत है, सपने हैं।
हम्म। राइट। हम्म। बिल्कुल सही।
हो सकता है कि कोई ऐसे परिवार में पैदा हुआ, जन्म लिया जहाँ पे बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ नहीं थी, पैसा नहीं था, और इंडिया के अंदर ये बहुत ज़्यादा कॉमन है, बट सपने सबके हैं।
राइट। हम्म। हाँ, यस, एग्जैक्टली।
तो मैं ये बोलूँगा कि I was not born in luxury, हमारे पास सारी लग्जरीज नहीं थी।
हम्म। राइट।
सो, मुझे ऐसा लगा कि ऊपर वाले ने मुझे वो सारे आ, कारण दिए हैं कि मैं वो लग्जरीज क्रिएट करूँ अपनी ज़िंदगी में।
राइट, राइट, ग्रेट।
मतलब लोग, लोगों को ऐसा लगता है कि this is what we are, but I think कि आपको अगर ये लाइफ मिली है तो इट इज़ एन अपॉर्चुनिटी, और सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी यही है कि आप कुछ भी कर सकते हो।
True. हाँ।
So my journey started when I was in ninth standard, जब मैं नाइन्थ, नाइन्थ क्लास में था।
अच्छा।
तो नाइन्थ क्लास में क्या होता है, बच्चा मैच्योर नहीं होता, बट वहाँ से एक उत्सुकता आ जाती है कि ज़िंदगी में हमें कुछ करना है, कुछ बनना है।
हम्म। हाँ, राइट,
तो मैं अपने चाचा जी से पढ़ा करता था, एट्थ स्टैंडर्ड तक मैं अपने चाचा से पढ़ता था, कज़न चाचा मुझे पढ़ाते थे।
राइट।
तो उन्होंने मुझे रिकमेंड किया कि पुष्कर तू है ना पर्सनालिटी डेवलपमेंट के कोर्सेज ज्वाइन कर, नाइन्थ की एज में कम्युनिकेशन स्किल्स के कोर्सेज ज्वाइन करो, जिससे तुम अपने आप को ओवरऑल अपग्रेड कर पाओ।
अच्छा, नाइन्थ की एज में? अच्छा। राइट। हम्म।
तो उन्होंने बस मुझे एक राह दिखाई कि first of all develop yourself, कि पढ़ाई तो सारे बच्चे कर रहे हैं, एकेडमिक्स में सभी हैं, but you start to develop yourself, you uplift your mindset.
अच्छा। हम्म। Right, right, Right.
तो मैं नाइन्थ क्लास से ही कई सारे इंस्टीट्यूट्स में गया, मैंने कई सारे कोर्सेज लिए, प्रोफेशनल कोर्सेज लिए, ट्रेनिंग्स ली।
अच्छा।
तो नाइन्थ क्लास से मैंने अपने आप को सुधारना शुरू कर दिया और एक डोमेन पे मैंने सबसे ज़्यादा ध्यान दिया, that was public speaking.
Right, right,
तो मैंने वहाँ पे वो सारी चीज़ें सीखनी शुरू करी। तो वहाँ पे मुझे गुरु मिले, एक मेंटोर मिले, और उन्होंने मुझे काफ़ी कुछ सिखाया।
राइट सर।
मैं लगातार नाइन्थ से टेंथ स्टैंडर्ड तक वो सब सीखता रहा। तो इसी दौरान जो मेरे वो ट्रेनर थे, उन्होंने एक Network Marketing कंपनी ज्वाइन कर ली।
अच्छा,
He joined a network marketing company.
इंटरेस्टिंग।
So उन्होंने मुझे उस कंपनी के सेमिनार में इनवाइट किया कि आप वहाँ पे आइए।
अच्छा।
मैं वहाँ पे गया, तो जाने के बाद मुझे बिल्कुल दुनिया से हटकर वो जगह लगी।
अच्छा, ओके, वहाँ का माहौल और वो सब चीज़ें।
हाँ, क्योंकि वहाँ पे जो लोग बोल रहे थे, जो बातें कर रहे थे, वो अलग थी।
हम्म, हम्म। हम्म।
वहाँ पे स्टेज पे कोई आके बोल रहा है कि मैं चार लाख रुपए महीना कमाता हूँ, पाँच कमाता हूँ, दस लाख रुपए कमाता हूँ, तो मैंने सुना नहीं था ऐसा। बाहर के लोग, आम लोग ऐसा करते हैं, कुछ खास लोग होते होंगे वो।
हाँ हाँ। राइट।
और वो मुझे कैसे पता लगा कि वो आम लोग हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी जब स्टोरीज बताई कि हम भी इसी तरीके से आपके बीच में बैठे थे, हम भी आगे बढ़े, तो वहाँ से एक माइंडसेट खुलना शुरू हुआ।
हम्म। अच्छा।
तो Network Marketing में सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है, हम कई सारे कंसेप्ट सीखते हैं, जैसे कि पैसिव इनकम का कंसेप्ट हमें समझ आता है, हमें डुप्लीकेशन का कंसेप्ट समझ आता है, टाइम लीवरेज का कंसेप्ट समझ आता है।
राइट राइट राइट। हाँ। राइट।
तो ये सारी चीज़ें स्कूल में नहीं सिखाई जाती, इनफैक्ट कॉलेज में नहीं सिखाई जाती, बिजनेस में भी कोई सिखा नहीं रहा आपको।
हम्म राइट। ट्रू। हम्म सही है।
But in network marketing the culture is of training and first of all the fundamentals.
Right right.
तो ये फंडामेंटल्स मेरे नाइन्थ क्लास में क्लियर हो गए।
अच्छा, क्या बात।
ऑल्दो मैंने ज्वाइन नहीं करी, मैं अठारह साल का भी नहीं था, तो मैंने Network Marketing ज्वाइन नहीं करी, बट मैं ये उस सेमिनार्स को बहुत इंजॉय करता था।
हम्म। राइट। अच्छा।
तो लोग सैटरडे संडे मूवीज़ पे जाते हैं, तो मैंने हर संडे का ऐसे एक प्लान बना लिया कि हर संडे मुझे इनके सेमिनार में जाना है।
हम्म।
तो उनकी कोई सेमिनार का टिकट होता था, पास होता था, मैं वो पैसे देता था और वहाँ पे जाके बैठ जाता था।
अच्छा, क्या बात है। अच्छा।
वो तीन घंटे मुझे ऐसा लगता था कि ये ऐसी जगह है जहाँ पे मुझे रहना ही है, ये मैं मिस नहीं कर सकता।
क्या बात। हम्म। हम्म।
और उससे हुआ क्या कि धीरे धीरे से मेरी सोच पे फ़र्क पड़ा।
हम्म।
तो मैं बाकी बच्चों से मैं अपने आप को अलग समझता था, क्योंकि बाकी बच्चे बात करते थे कि हमें ये करना है वो करना है। मुझे समझ आ गया कि ज़िंदगी में पैसा कमाना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। अच्छा, okay, right.
So that is what I understood. So इसी तरीके से मैंने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में साइंस ली, पीसीएम भी थी मेरे पास, बट एक चीज़ क्लियर हो गई थी कि पैसे कमाने हैं, तो पैसे कमाने हैं तो क्या करें।
अच्छा। राइट। हम्म। हम्म।
अभी जब एक बच्चा ऑप्शन देखना शुरू करता है तो सबसे पहला ऑप्शन आता है कि वो जॉब देख सकता है।
राइट।
अब जॉब में भी सबसे ज़्यादा पैसे किस जॉब में मिलते हैं, तो मैंने अपने सारे ऑप्शंस खुले रखे थे।
हम्म।
तो पीसीएम भी थी तो मैं इंजीनियरिंग भी कर सकता हूँ, मेडिकल साइंस भी कर सकता हूँ।
Right right.
मैंने इंजीनियरिंग के लिए प्रिपेयर किया, मैंने मेडिकल साइंस के लिए प्रिपेयर किया, मैंने सारे एंट्रेंस एग्जामिनेशंस दिए।
हम्म। हम्म। राइट।
बट जिस दिन मेरे ट्वेल्थ का फाइनल एग्जाम था,
हम्म।
उस दिन मैं अपने आप से पूछ रहा था कि अब तेरे पास तीन से चार महीने का गैप होगा, मतलब कॉलेज जो भी मिलेगा वो तीन चार महीने बाद शुरू होगा, so you have three four months, what you will do.
हम्म। राइट। अच्छा।
तो उस टाइम पे मुझे मेरे फादर दो सौ रुपये दिन के देते थे, two hundred rupees a day.
अच्छा, okay.
तो उसमें तुम्हें जेब खर्ची करो, उसमें तुम्हें बाइक लेके जानी है तो उसमें पेट्रोल भरवाना है, दैट इज़ योर चॉइस, कुछ खाना पीना है तो दैट्स योर चॉइस, जो भी करना है वो उसमें बचाना है बचाओ, जो करना है करो।
जेब खर्चे। अच्छा, ठीक है। Right right.
So you you will get two hundred a day.
हम्म। Right right.
So अब एक्चुअली में वो ठीक है, एक बच्चे के लिए दो सौ रुपये ठीक भी होते हैं, ऐसा नहीं है कि कम होते हैं ज़्यादा होते हैं, इसकी तो मैं कंपैरिजन नहीं लाऊंगा।
हम्म। हाँ, डिपेंड करता है वो।
हाँ, डिपेंड करता है कि आप किस तरीके के माहौल में क्या चीज़ें हैं, बट अल्टीमेटली मुझे ऐसा लगता था कि इससे बहुत कुछ नहीं होगा, you need to do something of your own.
हम्म। right. हम्म।
तो अगले दिन मैथ्स का एग्जामिनेशन था, मैथमेटिक्स का, and that was my final exam.
हम्म। अच्छा।
तो मैं अपने कज़न भाई के साथ पढ़ रहा था, वो भी ट्वेल्थ में था, तो हम दोनों साथ में पढ़ रहे थे।
हम्म।
तो वो बहुत लगन से पढ़ाई कर रहा था, तो मैंने, मुझे ऐसा लगा कि मैंने इतना पढ़ लिया कि मेरे अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, but now let's think about future.
हम्म। हम्म।
अच्छा, एग्ज़ाम से पहले, जस्ट पहले।
हाँ, जस्ट पहले रात में मैंने कहा हो गई अब तो पढ़ाई, मार्क्स तो आ ही जाएंगे, अब अब लेट्स थिंक अबाउट कि अब करना क्या, क्योंकि कल एग्जाम्स खत्म होते ही what you will do.
अच्छा। हाँ। हम्म। hmm hmm right.
I not I just not want to come home and sleep कि मैं बस बहुत पढ़ाई कर ली अब आके सो जाते हैं, let's do something.
Right right. Hmm.
So I was self motivated. तो मैंने सोचा कि चलो इसके बाद ना होम ट्यूशंस पढ़ाना शुरू करेंगे, बच्चों को ट्यूशंस देंगे तो एक बच्चे को पढ़ा के तीन चार हज़ार रुपये आ जाएंगे, अगर दो तीन बच्चों को पढ़ा लिया तो इस तरीके से दस बारह पंद्रह हज़ार रुपये कुछ भी हम कमा सकते हैं।
Hmm. राइट.
बट फिर मैं अपने आप से ही सोच रहा था, मैंने बोला Pushkar let's think something big.
Right.
अब Network Marketing ने एक सोच दे दी थी कि सोचना तो बड़ा सोचना है, छोटा सोच के कुछ होगा नहीं।
हम्म। सही।
तो मैंने कहा कि और क्या कर सकते हैं, तो मैंने कहा कि मैं इंस्टीट्यूट्स में पढ़ा सकता हूँ।
अच्छा।
There was a self doubt कि वैसे वो आया नहीं, एक डाउट मैंने अपने आप से पूछा कि यू आर जस्ट सेवनटीन, क्योंकि मैं जब ट्वेल्थ पास कर रहा था मैं सिर्फ सत्रह साल का था, तो तेरे को ट्यूशन पढ़ाने कोई देगा अपने इंस्टीट्यूट में, यू आर जस्ट सेवनटीन, तेरे पास तो ट्वेल्थ के मार्कशीट भी नहीं है, हाँ पढ़ने के लिए आया तेरे को तो पढ़ा पाएगा।
हम्म। हम्म हम्म। राइट। हाँ। मतलब मतलब सोचेंगे पढ़ने पढ़ने के लिए आया ये तो। जी। हम्म।
बट स्टिल दिमाग क्योंकि चल रहा था, क्योंकि आप सोच पे कंट्रोल नहीं है, है ना।
राइट राइट ट्रू।
धीरू भाई अंबानी जी ने बोला है जितना बड़ा सोच सकते हो सोचो, क्योंकि सोच पे कोई टैक्स नहीं है, कोई कंट्रोल नहीं है।
जी जी बिल्कुल सही है।
तो उसी रात में मैं सोया नहीं, आ, मैं ये इमेजिन कर रहा था कि और क्या कर सकते हैं। तो मेरे दिमाग में ख्याल आया कि मैं अपना खुद का इंस्टीट्यूट शुरू कर सकता हूँ, कोई मुझे नहीं पढ़ाने देगा तो क्या हो गया, सत्रह साल की उम्र में मेरे को लगा कि मैं अपना शुरू कर सकता हूँ।
अच्छा। सत्रह साल की उम्र में। हम्म इंटरेस्टिंग।
सो, मुझे अपने ऊपर इतना फेथ था कि मैं कर लूँगा, I do not know how but I will do it.
हम्म।
So my why was clear कि मुझे पैसे कमाने हैं, और क्योंकि मैंने नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक पब्लिक स्पीकिंग की, कम्युनिकेशन स्किल्स की ट्रेनिंग ली थी, तो मैंने कहा कि मैं सिर्फ एक एकेडमिक इंस्टीट्यूट नहीं शुरू कर सकता क्योंकि मेरे से कोई पढ़ने नहीं आएगा, मेरे पास तो ट्वेल्थ की मार्कशीट भी नहीं है।
हम्म। हम्म। राइट।
So what I can teach, what I can train on is communication skills, public speaking, personality development.
हम्म हम्म हम्म। right. हम्म।
So I started a institute for communication skills.
अच्छा।
तो वो भी कैसे हुआ, मैं एग्ज़ाम दे के आया, एग्ज़ाम अच्छा गया, मैं फिर फादर से आके अपने मिला और मैंने बोला कि पापा देखो मैंने दो साल इंजीनियरिंग करी, इंजीनियरिंग की पढ़ाई करी, मैंने मेडिकल साइंस की पढ़ाई करी, हाँ प्रिपरेशन किया।
हम्म। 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 राइट। प्रिपरेशन किया उसके लिए।
और मेरे फादर हमेशा से चाहते थे कि मैं एक इंजीनियर बनूँ, क्योंकि उनके एक फ्रेंड थे जो कि सिविल इंजीनियर थे और उनकी गवर्नमेंट जॉब थी, तो वो बहुत अच्छी लाइफ जी रहे थे।
हम्म। अच्छा। हाँ।
सो उनको बहुत ज़्यादा सुख सुविधाएं मिलती थी, तो उन्हें लगता था कि मेरा बेटा बड़े होकर इंजीनियर बनेगा।
हम्म। राइट राइट।
सो जब मैंने ये बोला कि पापा मैं इंजीनियरिंग नहीं करना चाहता, तो कुछ देर के लिए आ, मेरे फादर मेरे फादर नहीं रहे।
हम्म। हम्म। <laughs> अच्छा ओके।
सो, वो जो उनके एक्सप्रेशंस थे, जो एग्रेशन था, जो भी उन्होंने बोला कि तू क्या चाहता है, फिर क्या करेगा, अब इंजीनियरिंग नहीं करेगा तो व्हाट यू विल डू, मतलब he was just concerned about my future.
हम्म। हम्म। हम्म राइट।
और वो भी चाहते थे मैं हमेशा से इंजीनियर बनूं।
हम्म। राइट।
तो मैंने बोला कि देखो पापा ऐसा है कि मैं कितना भी कर लूँ, मैं पढ़ाई भी कर लूँ।
हम्म। हम्म।
उन्होंने मेरे को ये भी बोला, क्योंकि उन्होंने मेरी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए जब प्रिपरेशन कराई थी तो लाखों रुपए खर्च करे थे।
हाँ जी जी जी।
एंट्रेंस एग्जाम के लिए जब बच्चे पढ़ाई करते हैं, अलग से स्पेशल हाँ कोचिंग ज्वाइन करते हैं, तो वो भी वहाँ पे भी फीस स्पेंड करी थी, बहुत सारी चीज़ें और भी करवाई थी उन्होंने, जो मतलब वो करवा सकते थे उन्होंने अपना बेस्ट किया।
अरे बहुत मोटी फीस होती है। जी। हम्म।
बट देन आई सेड कि मुझे ये नहीं करना।
अच्छा।
मैंने कहा देखो पापा अल्टीमेटली लाइफ में पैसे कमाने हैं, अल्टीमेटली लाइफ में पैसे कमाने हैं, तो ये सब नहीं करना।
हम्म। हम्म।
सो, मेरे फादर ने बोला देख बेटा मेरे को ये पता है कि अगर तू इंजीनियरिंग कर लेगा, इंजीनियरिंग कर ले, तेरी एक तो नौकरी लग जाएगी, तेरे को नौकरी करनी है तो करियो, नहीं करनी तो तू आईएएस के लिए प्रिपेयर करियो या आईएएस के लिए प्रिपेयर करियो।
हम्म। राइट। हम्म। हम्म।
सो इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के लिए आप प्रिपेयर करो सो दैट कि आपकी ना लाइफ बहुत अच्छी होगी। मेरे फादर ने बोला कि देख भाई तू अगर आईएएस ऑफिसर बन जाता है या आईएएस ऑफिसर बन जाता है, तेरे को गवर्नमेंट की तरफ से घर मिलेगा, तेरे को नौकर चाकर मिलेंगे, तेरे को एक गाड़ी मिलेगी, गाड़ी पे लाल बत्ती होगी।
हम्म। हम्म। राइट। गाड़ी मिलेगी। राइट।
तो पता नहीं पापा से मैंने ऐसे कैसे बोला, बट उसके बाद मैंने बोला पापा मैंने कभी फरारी के ऊपर लाल बत्ती नहीं देखी।
अच्छा, क्या बात है।
वो पता नहीं मैंने क्या बोल दिया।
अच्छा।
तो मैंने बोला पापा मैंने फरारी के ऊपर लाल बत्ती नहीं देखी। तो ही वॉज, अब वो विचार में आ गए, वो कह रहे क्या बोल रहे हैं, एंड एक्चुअली उनके बिलीफ सिस्टम से वो चीज़ मैच नहीं करी।
हम्म। राइट राइट राइट।
तो फरारी बोलना ही बड़ी बात होती है, मतलब हाँ उस एज में, और वो भी फिर वो बच्चा हवा में बात कर रहा है।
हाँ, और उस एज में। हाँ हाँ।
तो फिर वो एग्रेशन में उन्होंने पूछा फिर तू क्या करना चाहता है?
हम्म।
सो आई सेड पापा मुझे ना अपना बिजनेस करना है, मेरे को खुद ही काम करना है।
अच्छा।
तो कहते ठीक है सब कुछ छोड़ दे, मेरे फैमिली बिजनेस में आ जा, मतलब हमारे फैमिली बिजनेस में आ जाओ, हमारे मेरे फादर का ज्वेलरी का बिजनेस है तो उसमें आ जाओ।
हम्म। ओके। राइट।
तो मैंने कहा पापा देखो वो मुझे करना नहीं, मुझे समझ नहीं आता।
हम्म।
तो कहते क्या करना है? मैंने कहा पापा मुझे अपना इंस्टीट्यूट खोलना है।
हम्म। अच्छा।
तो कहते कैसे खोलेगा, कौन पढ़ेगा तेरे से, you are nothing right now, क्या होगा क्या नहीं होगा।
<laughs> राइट। हाँ। राइट।
मैंने कहा पापा मैं कर लूँगा।
हम्म।
सो, थोड़ी देर उन्होंने मुझे बोला जितना वो समझा सकते थे। उसके बाद मेरी मम्मी को बोलते देखो तुम बच्चा क्या कर रहा है क्या कर रहा है।
हम्म।
तो फिर मेरे से पूछते कि कैसे होगा, कैसे शुरू करेगा।
हम्म।
तो मैंने उन्हें एक पूरा एक बिजनेस प्लान बता दिया कि पापा देखो ऐसा है कि हमें एक जगह रेंट करनी पड़ेगी, वहाँ पे ऐसे होगा, ये इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, ऐसे ऐसे होगा, मैं पढ़ाऊंगा, ये पब्लिसिटी होगी, ऐसे पैम्फलेट्स होंगे।
अच्छा। हम्म। हम्म। मतलब क्लैरिटी थी आपको पूरी।
वो रात में कर दी थी, एक रात पहले प्लानिंग करी थी, उससे पहले कोई प्लानिंग नहीं करी थी, बट एक रात पहले जितनी प्लानिंग करी थी वो मैंने पूरी पापा को पूरे कन्विक्शन के साथ बता दी।
अच्छा, ओके। राइट। राइट।
अब मेरे फादर को ऐसा लगा कि इसने तो सब कुछ प्लान करा हुआ है पता नहीं कब से, जैसे कि कितने सालों से प्लान कर रहा हूँ।
हम्म। <laughs> राइट।
तो उन्होंने कहा चलो ठीक है, देखो कि क्या क्या होगा कैसे होगा।
हम्म।
अब पापा ने जब बस इतना सा बोल दिया, चाहे रूखे मन से बोला कि चलो ठीक है देखते हैं कि क्या होगा कैसे होगा।
हम्म।
तो हमारे घर के पास में एक प्रॉपर्टी डीलर रहते थे, तो मैंने उन्हें बोला कि भाई ऐसे ऐसे मुझे इंस्टीट्यूट के लिए जगह चाहिए, आप मुझे जगह दिखाइए।
राइट।
हम्म।
तो आप कहते हैं ना कि वो ओम शांति ओम का डायलॉग है कि अगर आप किसी चीज़ को दिल से चाहो तो पूरी कायनात उसे तुमसे मिलवाने में लग जाती है, या फिर आप लक बोलो या कुछ भी बोलो, ग्रेस बोलो ऊपर वाले की।
जी यस राइट राइट हाँ।
तो मुझे एक चलता चलाया इंस्टीट्यूट मिल गया।
अच्छा ओके।
तो एक ऐसा जगह मिल गई जहाँ पे ऑलरेडी पूरा इंस्टीट्यूट का सेटअप था, सारी चीज़ें वहाँ पे ऑलरेडी प्लेस थी, पूरा बहुत अच्छे से वेल फर्निश्ड था, everything was there and already उस जगह पे लोगों को पता है कि यहाँ पे एक इंस्टीट्यूट है, तो लोगों का आना, वॉक इन होना बहुत लाजमी है।
हम्म। राइट। अच्छा ओके। मतलब वो वो बंद कर रहे थे उस जगह को?
वो किसी ने छोड़ दिया था तो वो मुझे मिल गई चलती चलती।
Okay right right okay. God has a plan.
हाँ, गॉड हैज़ अ प्लान।
Right.
तो जो उसमें मैं गया, मैंने पापा को बताया, तो फिर पापा को थोड़ा सा और कन्विंसिंग क्यों लगा कि ऑलरेडी चलती हुई चीज़ है तो हो सकता है चल जाए, अदरवाइज अगर कोई रॉ स्ट्रक्चर होता तो वो शायद चार बार सोचते, क्योंकि उन्हें फर्निशिंग में पैसे खर्च करने पड़ते तो वो सोचते, उन्हें सिर्फ रेंट पे करना था, सिक्योरिटी पे करनी थी एंड थोड़ा मार्केटिंग में हमारा पैसा लगना था।
Hmm. राइट. Hmm. Right right.
तो उन्होंने कहा चल तू ट्राई कर ले, यू ट्राई इट आउट.
हम्म। ठीक है।
तो वो हमने डील फाइनल करी, मैंने थोड़ा सा पब्लिसिटी करी, पैम्फलेट्स वगैरह बंटवाए और कुछ बच्चे आने शुरू हुए।
हम्म। हम्म। अच्छा ओके।
कुछ बच्चे आए तो अल्टीमेटली अब ये कहिए कि वो बच्चे मेरे कॉन्फिडेंस से थोड़े से इंस्पायर हो गए या कुछ भी, उन्होंने एडमिशन ले लिया।
हम्म। हम्म।
तो उस टाइम पे मैं एक हज़ार रुपये एक महीने का चार्ज करता था, ठीक है।
हम्म।
तो बारह क्लासेस मैं देता था। स्टार्टिंग में शायद मैंने रेगुलर क्लासेस दी होंगी, फिर मैं महीने की बारह क्लासेस देता था।
Okay okay.
तो उस टाइम पे बीस पच्चीस बच्चे हो गए।
हम्म।
अब एक बच्चे से अगर एक हज़ार रुपये आ रहे हैं तो पच्चीस बच्चों से पच्चीस हज़ार रुपये, तो पच्चीस हज़ार रुपये आए तो हुआ क्या कि रेंट वगैरह थोड़ा सा निकल गया, रेंट तक निकल गया पहले महीने, और नेक्स्ट मंथ से थोड़े बच्चे बढ़ गए, चालीस बच्चे हो गए, पचास बच्चे हो गए, धीरे धीरे सौ बच्चे हो गए।
राइट. Hmm. राइट.
तो सारे खर्चे निकालने के बाद, बिकॉज आई वॉज अलोन, तो मैं खुद ही सब कुछ मैनेज कर रहा था, तो साठ सत्तर हज़ार रुपये मैं कमा लेता था सारे खर्चे निकालने के बाद, मंथली मंथली सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड।
Hmm. अच्छा एनुअल। अच्छा मंथली, वाह। मतलब सत्रह साल की एज में साठ हजार रुपया महीना कमाना शुरू कर दिया सत्रह अठारह साल की एज में।
हाँ, वो अभी कंप्लीट नहीं हुआ क्योंकि जैसे ही मैंने एग्ज़ाम दिया उसके बाद ये दो तीन महीने में ही हो गया, ये सब कुछ दो तीन महीने में ही हो गया।
हाँ। राइट राइट ग्रेट. Hmm.
अब उसके बाद क्या हुआ, क्योंकि ये दो तीन महीने के अंदर ही अंदर सब कुछ हुआ, तो कुछ टाइम के बाद ना बच्चों की छुट्टियाँ आती हैं।
Hmm राइट राइट.
तो बच्चों की जब छुट्टियाँ आती हैं इनफैक्ट, तो वो है ना एकेडमिक्स की तरफ ज़्यादा नहीं जाते, वो कुछ और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में ध्यान देते हैं।
हाँ। हाँ दूसरी एक्टिविटीज करते हैं जी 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 जी।
तो मुझे लगा कि ठीक है, मैंने एक इंस्टीट्यूट चला दिया जहाँ से मुझे अभी साठ सत्तर हज़ार रुपये आ रहे हैं, so let's start one another branch, ठीक है, एक और ब्रांच खोल देते हैं और कुछ वहाँ पे हम एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ रखते हैं जैसे डांस, एरोबिक्स, म्यूज़िक, गिटार, जिसमें और बच्चे आए।
हम्म। अच्छा ओके ओके। हम्म। अच्छा। हम्म हम्म, हम्म,
तो हमने एक और इंस्टीट्यूट खोल दिया, तो फिर हमने दोनों की ब्रांचेस भी खोल दी।
अच्छा।
सो मेरे पास सत्रह साल की उम्र में ही चार इंस्टीट्यूट हो गए।
क्या बात है वंडरफुल।
तो उस टाइम पे मतलब एक इंस्टीट्यूट से पचास हज़ार भी अगर बच रहा था तो दो लाख रुपए महीना कमाना सत्रह साल के अंदर बहुत बड़ी बात होती है।
हम्म। बहुत बड़ी बात। मतलब दो सौ रुपये जो जेब खर्ची मिलती थी उससे दो लाख पहुंचना रियली।
जेब खर्ची मिलते हैं दो लाख पहुंचना, हाँ। तो वो उसमें यहाँ तक इतना समझ आ गया कि हम इंस्टीट्यूट खोल सकते हैं।
हम्म।
तो वहाँ पे क्या हुआ, मैंने और फैकल्टी हायर कर ली, बिकॉज हर चीज़ मैं नहीं सिखा सकता ना मुझे आती।
राइट राइट, सही है।
तो हमें इतना पता था कि लीवरेज का कंसेप्ट क्लियर है कि नहीं आता तो क्या हुआ, यू कैन लीवरेज.
हम्म। राइट।
तो मैंने बहुत सारे जब टीचर्स हायर करे, बट हर इंसान में वो शायद ना डेडिकेशन होती, ना मैं कहूँगा कि हर इंसान की ना अपनी कॉम्पिटेंसी अलग होती है।
हम्म। हम्म। राइट, ट्रू।
एंड फिर ये भी होता है आप पे कितना कर रहे हो, बिकॉज अगर आप बेसिक पे स्केल पे किसी को पे करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा हाईली मोटिवेटेड पीपल नहीं मिलेंगे।
हम्म। सही है।
तो मैंने अपने हिसाब से तो अच्छी फैकल्टी रखी, बट उतना मज़ा नहीं आया लोगों को।
हम्म। अच्छा, ओके। रिस्पॉन्स उतना नहीं मिला जैसे पहले मिला था, मतलब जो आप पढ़ाते थे।
हाँ, जो मैं करता था तो वो मेरा पैशन था। So passion is something else, you just forget everything.
हाँ, राइट है। right right, True.
But जब एक इंसान अपनी सैलरी के लिए काम कर रहा है, या अगर मैं उसे एक पर बच्चे के हिसाब से दे रहा हूँ या पर आवर के हिसाब से पे कर रहा हूँ, so there were different pay scales, तो वो उतनी डेडिकेशन से नहीं करेंगे चीज़ों को।
हम्म। राइट। हम्म। हम्म।
एंड वहाँ पे थोड़ा सा अप एंड डाउन चलता रहा।
राइट।
कभी बच्चे आ जाते थे, कभी नहीं आते थे, हमें टीचर्स बदलने पड़ते थे, तो बहुत सारी चीज़ें थी।
हम्म।
तो इन द मीन वाइल मैं मैनेजमेंट सीख रहा था।
हम्म, अच्छा।
मैं ये चल रहा है ना, इट्स अ रियल लाइफ थिंग.
हाँ, पढ़ाई चल रही साथ में, अच्छा।
नहीं नहीं,
Learning and teaching both are going on.
या it's a real life thing ना, क्योंकि आप चार इंस्टीट्यूट मैनेज कर रहे हो, हाँ, आप आप आपके नीचे बीस लोग काम कर रहे हैं, आप सैलरीज दे रहे हो, तो आप सत्रह अठारह साल के हो, आप सारी चीज़ें कर रहे हो।
अच्छा, ओके, प्रैक्टिकल मैनेजमेंट कर रहे हैं आप, राइट। <laughs> ग्रेट। हम्म। हम्म।
एंड सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है, when you have so many students they call you sir.
हम्म। हम्म। हाँ, यस यस।
तो मैं सत्रह साल की उम्र में सर बन गया। <laughs> सो देन आई थोड़ा सा मैंने और जब फैकल्टी को हायर कर लिया, मैं थोड़ा सा फ्री भी होने लग गया।
<laughs> राइट। तो इसमें जब आप इतना पैसा कमा रहे थे, सर सर बोल रहे थे, तो कुछ दिमाग खराब नहीं हुआ उस टाइम?
नहीं, लोग ऐसा बोलते थे कि दिमाग खराब हो जाएगा। जैसे मेरे घर में ही कुछ लोग थे तो मेरे फादर को बोलते थे बेटा अभी से पैसा कमा रहा है बिगड़ जाएगा, है ना, गलत आदतें हो जाती हैं लोगों की, मतलब there are so many things.
हम्म हम्म। हम्म। जी जी जी।
तो उसमें क्या होता है कि एक तो यहाँ पे मैंने जैसे बोला कि अप एंड डाउन्स भी होते हैं, एंड उसके बाद जब मेरे पास थोड़ा सा वक्त था, टाइम था मेरे पास, तो मैं उस टाइम को यूटिलाइज करता था।
राइट। हम्म। राइट। अच्छा।
उसमें मैंने क्या किया कि अगर मेरे पास वक्त है तो मैं उसे वेस्ट ना करूँ, ज़ाया ना करूँ।
हम्म।
uh, मैंने फिर और इंस्टीट्यूट्स में अप्रोच किया और लोगों को पता लग गया कि मेरे चार इंस्टीट्यूट हैं। तो किसी ने मना नहीं किया कि मैं वहाँ पे एज अ फैकल्टी सिखा नहीं सकता।
अच्छा, ओके। अच्छा, एज ए फैकल्टी भी आपने काम शुरू कर दिया था।
हाँ, एज अ फैकल्टी मैं आ सकता हूँ ना, क्योंकि अगर उन्हें लग रहा है कि there is a credibility in the market, भाई अगर कोई है और उससे आपको क्या है, my age is always been my advantage, because आप ये देखिए सत्रह अठारह साल में उम्र में आप कमा रहे हो, आपका नाम हो रहा है, there are hundred students, two hundred students, तो सौ दो सौ बच्चे आपका जाके नाम ले रहे हैं, वो अलग अलग जगह भी जाते हैं, तो नाम तो थोड़ा बहुत आपकी कम्युनिटी में सही, लोकेलिटी में सही, नाम तो थोड़ा बहुत तो होता है।
हम्म। Right right, true. अच्छा। हम्म। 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 Yes yes. Yes yes, तो
तो मैंने और जब इंस्टीट्यूट में अप्रोच किया तो वहाँ पे भी मैंने पढ़ाना शुरू कर दिया।
अच्छा।
तो मेरे ट्वेल्थ क्लास का रिजल्ट आया होगा या आ रहा होगा, इन द मीन वाइल मैंने ट्वेल्थ क्लास को पढ़ाना शुरू कर दिया।
हम्म। अच्छा, <laughs> ग्रेट, क्या बात है।
सो, वहाँ पे आ, मुझे बड़ा अच्छा लगता था पढ़ाना, but there were two things.
हम्म। हम्म।
दो चीज़ें यहाँ पे ये हुई कि एक तो जो फैकल्टी थी उस पर सिर्फ भरोसा करके सारी चीज़ें नहीं चल सकती।
हम्म। हम्म।
आ, मुझे ऐसा लगा या तो बहुत अच्छी फैकल्टी हो जो पहले से ही मोटिवेटेड हो, उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा पे करना पड़ेगा, तो वो it will be a gradual process first of all.
हम्म। राइट। hmm.
And second thing क्या होगी कि आप, जैसे मैं खुद पढ़ाने जा रहा था तो वहाँ पे एक इंसिडेंट क्या हुआ कि एक दिन मैं नहीं जा पाया किसी भी रीज़न से, मेरी फैमिली में मुझे कुछ कहीं काम था।
हम्म। हम्म। राइट।
तो at the end of the month जब मुझे पैसे मिलते थे तो मुझे बड़ा अच्छा लगता था, पैसे मिलते थे तो मतलब पैसे कमाना तो तभी से अच्छा लगने लग गया था।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो जब मुझे पैसे मिलते थे तो एक दिन उन्होंने मेरे पैसे काट लिए या उन्होंने मुझे बोला कि आप एक्स्ट्रा क्लास दे देना तो आप पूरे पैसे ले लो।
अच्छा, ओके। ओके।
तो मुझे उस दिन फील हुआ कि एक एम्प्लॉय को कैसा लगता होगा जब उसके पैसे कटते होंगे।
अच्छा।
मतलब I was a employee only, अगर I am a faculty somewhere else, तो चाहे मैं उसे मजे के लिए कर रहा हूँ, but ultimately my goal is to earn some money also, and और मेरे पैसे कटे तो मुझे लगा कि आप अपने वक्त के हिसाब से कमा रहे हो, so that is your active income.
हाँ। Right right right. Right right. हम्म। hmm. Right. Hmm hmm. Right right.
And second, आपके जो फैकल्टी पे डिपेंडेंट हो वो भी एक लिमिटेड है। आपके पास चार इंस्टीट्यूट्स हैं, चारों को मैनेज करना, फिर आपकी कुछ फिक्स्ड कॉस्टिंग्स हैं, आपके रेंट्स हैं, आपकी सैलरीज हैं, इलेक्ट्रिसिटी है, मेंटेनेंस है, आप कुछ भी अवॉइड नहीं कर सकते।
हाँ। हम्म। अच्छा। हाँ, यस। राइट। हम्म। हम्म, यस यस।
और अगर किसी भी तरीके से हमारा ऐसे कई सारे महीने जाते थे जब ब्रेक इवन पे होती थी चीज़ें,
हम्म, राइट, स्टूडेंट कम रह जाते हैं।
स्टूडेंट कम हो गए, पेमेंट्स नहीं आई, कुछ भी हो गया, तो आपका ब्रेक इवन है, तो लॉस तो कभी नहीं हुआ, बट ब्रेक इवन पे कई बार हुआ, तो पैसे नहीं भी आए, बट इट वाज नॉट, अब मैं बोलूँगा कि बहुत ज़्यादा अपलिफ्टिंग ग्राफ था कि ग्राफ ऊपर ही जा रहा है, ऐसा नहीं था।
हम्म हम्म। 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 राइट। हम्म। हम्म। हम्म, राइट।
तो ये करते करते मुझे दो तीन साल हो गए, और दो तीन साल जब पूरे टाइम के साथ हो गए, अच्छा चल रहा था सब कुछ, मैं कॉलेज के अंदर भी था।
हम्म। हम्म।
सो, मैंने साइकोलॉजी ऑनर्स ज्वाइन कर लिया था कि एक तो मेरा थोड़ा सा उसमें इंटरेस्ट है, एक रीज़न और है जो हम अगले Interview में कवर करेंगे।
अच्छा। साइकोलॉजी में। <laughs> अच्छा, थोड़ा थोड़ा हिंट तो दे दो, क्यों क्यों इंटरेस्ट था?
<laughs> एंड नहीं ना ना ना, वो आई थिंक हमने एक बार पर्सनली बात करी हुई है पहले, तो you you know you know the glimpse.
अच्छा। <laughs> Right right. I right right right.
<laughs> So and the third thing is कि मैं जल्दी फ्री हो जाऊंगा, uh, क्योंकि uh, दिल्ली यूनिवर्सिटी में आप दो बजे तक कॉलेज से फ्री हो जाओगे, तो दो बजे के बाद आप दस बजे तक ग्यारह बजे तक अपना काम कर सकते हो।
ठीक है। हम्म। Right right. Great great.
तो मैं उस तरीके से सारी चीज़ें चल रही थी, बट उसके बाद मैंने अपने बिजनेस मॉडल को थोड़ा सा चेंज करने का सोचा।
हम्म। अच्छा।
सो, हमारे कुछ अलग थोड़े से मेरा दिमाग खुराफाती था कि जल्दी करना है और बड़ा करना है, जल्दी करना है, बड़ा करना है, ये दिमाग में था।
हम्म। हम्म।
सो व्हाट वी डिड, मैंने एक बिजनेस प्लान बनाया जो कि बहुत अच्छा था।
अच्छा।
The business plan was very good according to me, उस टाइम के हिसाब से मुझे ऐसा लगा कि बहुत बढ़िया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मैं उसे इम्प्लीमेंट करने के लिए एक पर्सन से सलाह लेने गया।
अच्छा।
तो मैं जिनसे सलाह लेने गया तो मुझे किसी ने बताया था कि ये इंसान आपको सलाह दे सकते हैं, इनसे जाके बात कर लो।
हम्म।
सो, जब मैं उनके पास गया, घर पे पहुंचा, तो उनके घर पे एक Network Marketing की एक मीटिंग चल रही थी, एक होम बेस्ड मीटिंग चल रही थी।
अच्छा, क्या बात है। अच्छा।
तो उन्होंने मुझे वहाँ पे कुछ नहीं बैठाया, उन्होंने मुझे बहुत अच्छे से मिले और उन्होंने मुझे अपने अंदर एक रूम में लेके गए।
हम्म।
उनकी मीटिंग बाहर चल रही है, डजेंट मैटर, कोई और मीटिंग ले रहा है, बट आधे घंटे उन्होंने मेरा पूरा बिजनेस प्लान सुना और उन्होंने दो कमियां निकाली उस बिजनेस प्लान में।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
और वो दो कमियां थी, एक तो उसमें रिपीटेड इनकम नहीं थी, मतलब वन टाइम आपको पे मिलेगा, ठीक है।
अच्छा, राइट। हम्म।
तो जो भी हमारा, हम जो भी बेच रहे थे तो वो उसमें क्या था कि रिपीट ऑर्डर्स नहीं थे।
राइट, राइट।
एंड दूसरी चीज़ थी कि उस टाइम पे ना मुझे इतना एक्सपीरियंस था, मुझे पता नहीं था चलेगा नहीं चलेगा।
हम्म। राइट।
और कुछ उन्होंने और भी छोटे छोटे फ्लॉज निकाले और मेजर दो फ्लॉज निकाले और फिर उन्होंने बोला इसके ऊपर आप वर्क ऑन करो।
राइट। हम्म। अच्छा।
तो उन्होंने अपनी तरफ से अपना एक बिजनेस कंसल्टेंट की तरह काम किया, उन्होंने मुझे कोई Network Marketing पिच नहीं किया, उन्होंने कुछ नहीं बोला मुझे।
अच्छा, राइट। हम्म।
उसके बाद उन्होंने बाहर मुझे अपनी मीटिंग में लेके गए, मुझे इंट्रोड्यूस किया सबके सामने।
हम्म। अच्छा।
एंड uh, उनको थोड़ा सा पता था कि मैं क्या करता हूँ क्या नहीं करता, तो थोड़ा बहुत बताया सबको।
राइट। हम्म।
और uh, उसके बाद उन्होंने मुझे बोला कि आप सबको ना ई एस बी आई समझाओ। तो E S B I तो हाँ, तो रॉबर्ट कियोसाकी का ई एस बी आई मॉडल तो तो हमने नाइन्थ क्लास से ही पढ़ लिया था, तो Network Marketing की ट्रेनिंग देख देख के तो तो ब्लड में आ गया था।
अच्छा, S B I, Robert Kiyosaki. हाँ। हम्म। अच्छा, राइट। हम्म। हम्म।
तो मैंने वहाँ पे Network Marketing के जितने भी लोग बैठे थे, डिस्ट्रीब्यूटर्स बैठे थे, मैंने उन्हें ई एस बी आई मॉडल समझाया और सबने बड़ी तेज़ तालियां बजाई मेरे लिए और बड़े खुश हो गए, कहते ऐसे किसी ने समझाया ही नहीं।
हम्म। क्या बात है। अच्छा।
तो वो एक अपनी स्पेशलाइजेशन है, हम जब समझाते हैं तो कुछ लोग वहाँ पे नए लोग भी आए थे, वो ज्वाइन हो गए, होम बेस्ड मीटिंग्स में ऐसा होता है।
हम्म। राइट।
तो उन्होंने मुझे बोला कि Pushkar, there is an idea कि तुम क्या कर सकते हो।
हम्म।
अब देखो तुम्हें पब्लिक स्पीकिंग पसंद है, तुम्हें जल्दी बड़ा करना है और जिस चीज़ में तुम्हें मज़ा आता है तुम उसे कर सकते हो, so why not you join network marketing.
हम्म। राइट। हम्म। अच्छा, ओके।
सो यहाँ पे क्या होगा, तो you will be doing the same thing, you will be doing public speaking, ठीक है।
हम्म। राइट।
तो उन्होंने मेरा पीएमएफ जान लिया, माय प्राइमरी मोटिवेटिंग फैक्टर।
अच्छा। <laughs> हम्म।
तो उन्होंने वो जाना कि भाई इसे पब्लिक स्पीकिंग पसंद है तो पब्लिक स्पीकिंग ही कराते हैं।
हम्म। हम्म।
और उन्होंने क्या किया, अपने कुछ बड़े सेमिनार्स में ले गए।
अच्छा, ओके।
तो जब वहाँ पे ले गए तो मुझे स्टेज पे बुला दिया। अब स्टेज पे जब बुला दिया तो बोलने में तो अच्छा लगता ही है, लोगों ने फिर तालियां बजाई।
अच्छा। हम्म।
तो वो मुझे अच्छा लगा, that was a feel good factor for me कि भाई लोगों को अच्छा लग रहा है जो मैं कर रहा हूँ, so why not to give it a try, let's start with network marketing.
Right, right. हम्म। अच्छा, Okay, okay. तो ऐसे आप फिर Network Marketing में मतलब मतलब एंट्री ले लिया आपने।
हाँ, मेरा एंट्री हो गई।
ग्रेट, ग्रेट। ये थे Shri Pushkar Raj ji Thakur, youth icon. आपका एक बहुत अच्छा कार्यक्रम रहता है bang on network marketing, network marketing में धमाका। उसका लिंक हम लोग डिस्क्रिप्शन में देंगे, आप जाके उस कार्यक्रम का लाभ उठा सकते हैं और बहुत कम उम्र में आप भी बहुत सारा पैसा बना सकते हैं। आपको मालूम है कि हर मंगलवार रात्रि आठ बजे हम लोग आपके सामने प्रस्तुत होते हैं एक ऐसी पर्सनैलिटी को लेके जिनसे हम बहुत कुछ सीखते हैं और बहुत बड़ा नाम होता है किसी न किसी फील्ड का। सो, ये वीडियोस नोटिफिकेशन आपके पास में आती रहें तो उसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास में आए और आप ये कह सकें कि मैंने उस फला वीडियो को आपसे पहले देखा था। एक बार फिर आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.